तो देश में पहली बार हो रहे विमेंस हॉकी चैंपियनशिप की मेजबानी झारखंड को मिली है। 27 अक्टूबर से होने वाले इस टूर्नामेंट के सभी मैच रांची के मोराबादी स्थित Jaipal Singh Munda astroturf hockey stadium में खेले जाने हैं। इस खबर का जायजा लिया है हमारे संवाददाता अंजनी कुमार ने।
भारत में पहली बार junior women's Asian championship hockey tournament का आयोजन झारखंड में हो, होने जा रहा है। 27 अक्टूबर से टूर्नामेंट की शुरुआत होगी और ये मैदान जो है हॉकी टर्फ स्टेडियम ये पूरी तरह से तैयार है। जो आप मैदान का जो इलाका देखेंगे ये कंप्लीट है और इसके साथ साथ इन चीज़ों को लेकर आज मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी इस स्टेडियम में पहुंचे, यहाँ मुआयना उन्होंने किया और रांची के उपायुक्त और तमाम जो बड़े अधिकारी थे उनसे बातचीत कर कई दिशा निर्देश दिए हैं, क्योंकि ये भारत की गर्व की बात है और झारखंड के लिए भी ये प्राइड का समय है, क्योंकि ऐसा आयोजन पहली बार पूरे भारत में हो रहा है और इसकी मेज़बानी जो है वो झारखंड कर रहा है, हॉकी झारखंड। तो हमें लगता है कि तमाम चीज़ों को लेकर मुख्यमंत्री यहाँ पहुँचे और कुछ देर रहे, लेकिन तमाम चीज़ों को उन्होंने देखा और कई दिशा निर्देश दिए हैं, कई काम करने को कहा गया है। तो हमें लगता है कि इन चीज़ों को लेकर मुख्यमंत्री का संजीदा होना ये बताता है कि खेल को लेकर के भी वो काफ़ी चीज़ों को समझते हैं, सोचते हैं। और झारखंड में हॉकी जो है आ, हर ज़िलों में आप देखेंगे तो विशेषकर झारखंड के कई ऐसे ज़िले हैं जो खूंटी हो, गुमला हो, सिमडेगा हो, वहाँ के जो खिलाड़ी हैं, महिला खिलाड़ी हो या पुरुष हो, इन लोगों ने भारतीय टीम में भी जगह बनाकर राज्य का नाम रोशन किया है। तो ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, ये तस्वीरें आप देख सकते हैं जिस तरह से काम हुए हैं और अभी और कई काम बाकी हैं। तो इसी संदर्भ में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पहुंचे और उन्हों उन्होंने इस स्टेडियम का और स्टेडियम के बाहर का जो इलाका है वो पूरी तरह से वो मुआयना किए और उन्होंने ये कई निर्देश दिए हैं और कहा है कि इसे और खूबसूरत तरीके से सजाया जाना चाहिए, क्योंकि ये झारखंड के लिए गर्व की बात है। Samachar Plus के लिए कैमरामैन नवल के साथ अंजनी कुमार, रांची।